वेलकम बेक तो माई चैनल आपके लिए एक नाय इंट्रेस्टिंग यूस्फूल वीडियो लेके तो आपको अगर हमारे छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स के वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिया करें शेयर कर दिया करें और कमेंट करके बताए कि आपको हमारी video कैसे लगते हैं तो अब ज्यादा बाते ना करते हुए आए वीडियो हम्स्ट्राइट करते हैं आज का वीडियो हमारा बहुत ज्यादा जयादा interesting और useful है तो सबसे पहले हम अपनी जो पहली tricks है वो आपके सामने लेके आ तो सबसे पहले जो हमारी टेप है वो है बारिश के मौसम में या वैसे भी मक्ही और मच्छार कीड़े मखड़े बहुत ज्यादा आते हैं तो इस तरह के प्लास्टिक के कंटेर जो हम बाहर से ओनलाइन खाना ओडर करते हैं उसके साथ इस तरह से मिलते ही हैं तो आपके पास जैसा भी है बड़ा या छोटा वो आपको ले लेना है और इसमें हमें इस तरह की एक फोक लेनी है और इसको गेस पे हम करेंगे गरम और इससे हम कर लेंगे इसमें छोटे-छोटे छेद तो ज्यादा नहीं करने हैं आपको थोड़े-छोडे करने हैं तो आप देख सकते है इस तरह से हमने बड़े आराम से इसमें छेट कर ली है और इसके करने के बाद हमें क्या करना है यह हम आपको आने वाले वीडियो में बताएंगे तो जिस तरह से हमने नीचे वाले हिसे में किया इस तरह से हमें धक्कन में भी करना है तो हमने दोनों चीजों में तो क्टित भांधे में बहुत जैदा जाल के वह नारमल खाने वाला नमक तो मुनूपीfahr इस तरह से नमक डालने के बाद तो डिश वाश लकविड तो यहां से फेस वाश की बॉटल में रखा तया यह विम लिकविड मैं अपके साथ अल्डेडी शेयर किया हूए है और इसको डालने इसको अच्छतर से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालनेंगे फिनायल की गोली अगर आपके पास कंटेनर जादा बड़ा है तो आप 3-4 डालने ये छोटा सा था तो इसमें हमने एक गोली डाली है तो ये गोली भी थोड़ी सी बड़ी साइज की थी और इसको बंद करके आप ऐसी जगह पर रखते हैं जहां से मक्षियां बग्यारा जादा आती हैं तो अच्छा है तो किचिन में रख दें, बेडरूम में रख दें या डानिंग टेबल के पास रख दे क्युंकि यहीं पर मक्षरों का या मक्षियों का प्रकूप ज्यादा रहता है तो आप देखेंगे कि आपकी जो मक्ही हैं और जो मच्छर है वे एकदम से भाग जाएंगे अगली जो हमारी जो टिप्स है वो है परिफ्यूम की खाली बॉटल को लेके अक्सर खाली होने के बाद इसको हम फेक ही देते हैं यहां फिर जो गरम कपड़े हैं या वैसे कपड़े हैं जो हम ज्यादा यूज़ नहीं करते हैं तो बारिश की वज़े से उसमें अजीब से स्मेल आने लगती है तो जब भी आपके ये परिफ्यूम की बॉटल खाली हो तो आप क्या करें आपको क्या करना है कि यह जो पर्फ्यूम की खाली बोटल है उसको हम इसका धक्कन खोल के और जहां हमारे कपड़े रखे रहते हैं वहांपे उसके नीचे भर्फ्य के त कहुछबू आती है उसके दम से रिमूव होजाएगी उसके बाद हमें आप देखा होगा कि आकसर बाल बहुत ज़्यादा तूटने लगते हैं और इसका एक में कारण ये होता है कि जो हम कंगी यूज़ करते हैं वो प्लास्टिक की होती है तो आप प्लास्टिक की कंगी यूज ना करें, लकड़े की कंगी यूज करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके बालों का जो तूटना ज़ढ़ना है वो काफी कम हो गया है तो मुझे बी यह बात नहीं पता थी, लेकि जैसे ही मुझे पता चली तो अब मैं भी प्लाष्टिक के कंगी का यूज ना करके लकडी की कंगी का यूज करूंगी तो अगर आपके पास भी इस तरह की कंगी आई तो उसे आप हटा God तो आपके hair में improvement अलग दिखाई देगा उसके बाद आपने देखा होगा की ज्यादा सर्दियों में या गर्मियों में जब हम धूप में निकलते हैं तो हमारे जो स्किन है वो काली सी होने लगती है तो इसके लिए आपको महंगी क्रीम खरिदें कि कोई जरूरत नहीं है जब भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम हो तो आपको लेना है फ्रिज में रखा हुआ ठंडा कच्चा दूद धियान रहे यहाँ पर हमें कच्चा दूद ही लेना है और उसके बाद आपको इसमें अपने हाथ पेरों में या फेस पे जहाँ भी काला पना गया है वहाँ पर इस तरह से आप उसको लगा लें और आधे से एक घंटे रखे रहे हैं तो उसके बाद आप इसको वाश कर लें क्योंकि दूद को सबके घर में आता ही है तो आप उस दूद का यूज करके और आप अपने इसकिन को सौफ्ट और ग्लोईंग बना सकती है तो छोड़ी छोड़ी चीजे हैं इनको यूज करके आप अपने पैसे तो बचाएंगी ही साथी साथ ताइम भी बचेगा तो वीडियो अच्छा लएक है तो लाइक शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू